नमस्कार, आप देख रहे हैं Money9, मैं हूं शुभम शंखधर। पेश है Economicom का नया संस्करण। मेरे साथ स्टूडियो में हैं Money9 के एडिटर anshuman tiwari जी। सर, बहुत स्वागत है आपका। आज Economicom में खास क्या है, सबसे पहले ये देखिए। आज खास है अर्थात, जिसका शीर्षक है इतिहास ऐसे ही बदलता है। जी हाँ, इसके बाद होंगे आपके सवाल और अंशुमान सर के जवाब, फिर चर्चा होगी इनकम वाले हिस्से पर और अंत में एक झलक Kisson ke Sikke की। तो चलिए शुरुआत करते हैं अर्थात से। इस हफ्ते अंशुमान जी लिख रहे हैं कि दुनिया का ऊर्जा बाजार योम किपुर वाले प्रस्थान बिंदु पर पहुंच गया है। जी हाँ, योम किपुर यानी यहूदियों का सबसे पवित्र, सबसे मुबारक दिन। यहूदी इसे क्षमा याचना का, प्रायश्चित का दिन मानते हैं, लेकिन इससे ऊर्जा बाजार का प्रस्थान बिंदु कैसे जुड़ता है ये अंशुमान जी समझा सकते हैं। सर, क्या मसला है ये?
अर्थात Economicom में आप सबका स्वागत है। और अर्थात और Economicom में हम उन चीज़ों पर थोड़ा विस्तार से चर्चा करते हैं जो हमारे लिए समझना ज़रूरी है। शुभम, वो यम किपुर का ही दिन था, यो, जो यहूदियों का सबसे पवित्र और मुबारक दिन है। कहते हैं इसी दिन मोजेस पर ज्ञान उतरा था। यहूदी इस दिन व्रत के बाद, अनुष्ठान के बाद प्रायश्चित करते हैं। 1973 का याम किपुर अक्टूबर में आया था।
ओके।
और इजराइल की खुफिया एजेंसियों को इस बात का अनुमान था कि 1967 में जो इजराइल ने इजिप्ट और सीरिया पर हमला किया था उसका बदला लेने के लिए इजरा के लिए इजिप्ट और सीरिया कुछ ना कुछ तो करेंगे। उन्नीस सौ सड़सठ में इजराइल की सेना ने अचानक सुबह, वो 5 जून का दिन था, अचानक सुबह इजिप्ट और सीरिया के हवाई अड्डों पर हमला करके उनकी नब्बे फीसदी सेना, वायुसेना ख़त्म कर दी थी और गाजा पट्टी और सिनाई प्रायद्वीप पर कब्जा कर लिया था। जो लोग अंतर्राष्ट्रीय गतिविधियों पर नज़र रखते हैं उनके लिए शब्द नए नहीं हैं, सिनाई और गाजा पट्टी। सड़सठ का वो का, का वो दौर था जब इजराइल ने अचानक चौंका दिया था सीरिया और इजिप्ट को। अनवर सादात और असद के नेतृत्व में इजिप्ट और सीरिया ने याम किपुर के दिन, जिस दिन यहूदी अपना पर्व मना रहे थे, उस दिन दोपहर में अचानक इजराइल की एजेंसियों को चौंकाते हुए 1973 में इजराइल पर हमला बोला। गोल्डा मायर उस समय इजराइल की प्राइम मिनिस्टर थी। इजराइल को तगड़ी चोट लगी क्योंकि काफ़ी बड़ा हमला था वो। अमेरिकी राष्ट्रपति रिचर्ड निक्सन ने कांग्रेस में एक स्पेशल प्रपोजल प्रस्तुत करके तुरंत एक दो हफ्ते के भीतर इजराइल के लिए सहायता मंजूर कराई, आर्थिक सहायता आई इजराइल के पास, सैन्य सहायता आई। इससे नाराज ओपेक देशों ने अमेरिका को तेल का निर्यात रोक दिया और अमेरिका का पूरा तेल निर्यात रोक दिया गया।
बंद कर दिया बिल्कुल,
तेल की कीमत खौलने लगी और अमेरिका में ऊर्जा का संकट शुरू हो गया, जिसे कि हम इतिहास में अरब आयल एम्बार्गो के नाम से, याम किपुर वार के इम्पैक्ट के नाम से जानते हैं। इसके साथ एक और बड़ा घटनाक्रम था जो यहाँ से शुरू होता है, क्योंकि हम आज जब रूस और यूक्रेन संकट पर बात कर रहे हैं तो उस संदर्भ में इसे समझना और भी ज़रूरी है। अमेरिका का अब में महंगाई शुरू हो चुकी थी और उस बीच में ऑयल एम्बार्गो आया। पैंसठ के बाद अमेरिका में कीमतें बढ़ना शुरू हुई थी, जिससे कि हम अमेरिका की महंगाई का, स्टैगफ्लेशन का या बिग इन्फ्लेशन का दौर कहते हैं।
दौर कहते हैं।
उन्नीस सौ अड़सठ से 1973 के बीच ब्रेटन वुड्स की जो व्यवस्था थी वो खत्म हो रही थी। सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद दुनिया के देशों ने तय किया था कि वो करेंसी की का एक स्ट्रक्चर तय करेंगे, सोने से करेंसी की पैरिटी लेकर आएंगे और उस पैरिटी में यह तय किया गया था कि सोने के बदले डॉलर का एक मूल्य होगा जो करीब करीब 35 डॉलर प्रति औंस था, यानी एक औंस सोने की कीमत 35 डॉलर थी और वो एक स्टैंडर्ड कीमत थी जो पूरे देश में लागू की जाती थी। राष्ट्रपति निक्सन ने 1973 में डॉलर और सोने का रिश्ता खत्म कर दिया और करेंसी को फ्री कर दिया डिवैल्यू करने के लिए।
खत्म कर दिया था, बिल्कुल
डॉलर का अवमूल्यन हुआ। अवमूल्यन जब भी होता है तो जो एक्सपोर्टर देश होते हैं उनको फायदा होता है और उस निर्यात अमेरिका को उसका फायदा हुआ।
फायदा होता है।
तेल निर्यातक देश जो जिनकी सारी कमाई डॉलर में होती थी उन्हें काफी नुकसान हुआ क्योंकि अमेरिका की करेंसी डिवैल्यू हुई और अमेरिका को उसका का लाभ होना शुरू हुआ। इसकी एक और वजह थी, ये एक और वजह थी जिसके कारण अमेरिका की अर्थव्यवस्था पर ऑयल एम्बार्गो लगा दिया गया और करीब छह महीने तक यूरोप, मध्य पूर्व के देशों से अमेरिका को तेल जाना बंद हो गया। ब्रेटन वुड्स गया तो दुनिया के देशों ने अपने अपने मौद्रिक नियम तय करने शुरू कर दिए। अमेरिका को तेल निर्यात की पाबंदी उन्नीस सौ चौहत्तर में खत्म हो गई, समझौता हुआ। सितंबर 1978 में कैंप डेविड समझौता हुआ जिसमें इजराइल, इजिप्ट और अमेरिका के बीच में और सीरिया के बीच में, में उन देशों के बीच भी एक शांति शांति आ गई। छह महीने के भीतर तेल की आपूर्ति सामान्य हो गई, लेकिन वहां से दुनिया की एनर्जी इकोनॉमी में एक बहुत बड़ा ट्रांजिशन शुरू होता है, एक बहुत बड़ा प्रस्थान बिंदु शुरू होता है। यहीं से यूरोप में नेचुरल गैस की गैस पर निवेश शुरू हुआ, यहीं से विंड एनर्जी, सौर ऊर्जा और रिन्यूएबल्स के ऊपर काम शुरू हुआ और यहीं से आने वाले समय में ऑटोमोबाइल उद्योग की तस्वीर बदली। तो जब हम आज अब दुनिया के सबसे बड़े एनर्जी एक्सपोर्टर्स में से एक रशिया की एनर्जी सप्लाई को चोक होता देख रहे हैं, तो हम इसे करीब से जाकर ये समझ सकते हैं क्योंकि ये दुनिया के एनर्जी मार्केट के लिए एक बड़ा ट्रांजिशन का बिंदु है। यहीं से इतिहास अब नई करवट लेगा दुनिया में ऊर्जा बाजार की दृष्टि से।
सर, ये समझ आ गया कि यूरोप में नेचुरल गैस या विंड एनर्जी, सौर ऊर्जा या अमेरिका की शेल गैस के पीछे की कहानी क्या है, जड़ कहाँ है, शुरुआत कहाँ से होती है। लेकिन आज ये कैसे प्रासंगिक है? ऐसे आज आप ऐसे क्या हालात देख रहे हैं जो आपको लग रहा है ये मौजूद है पूरा इतिहास फिर से?
हाँ, <clears throat> इसलिए इसे माना जा रहा है और इसके पीछे कई सारे तथ्य हैं जो पिछले पाँच छः महीने, पिछले पाँच छः सालों के, के लगभग सात आठ सालों के घटनाक्रम को देखें तो दुनिया के एनर्जी मार्केट में एक बड़ा शिफ्ट शुरू हो चुका है, आ चुका है। पहला शिफ्ट आना शुरू हुआ था शुभम बीसवीं सदी के, के अंत में। 2000, हम इसे यूक्रेन से ही जोड़ें तो 2006 और 2009 में रूस ने यूक्रेन के जरिए जो गैस जाती थी यूरोप को, उसको थोड़ा रेगुलेट करना शुरू किया, उसकी आपूर्ति में कटौती की थी और इससे पूरा यूरोप अचानक लड़खड़ा गया था क्योंकि ये पहली बार रशिया ने गैस का या एनर्जी का, खासतौर से गैस जिसके जो यूरोप की सबसे बड़ी ज़रूरत है, यूरोप को बिजली के लिए गैस की ज़रूरत है, यूरोप को हीटिंग के लिए गैस की ज़रूरत है क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा होती है।
गैस की ज़रूरत है।
ये पहला प्रयोग था जहां पर रशिया ने एनर्जी का इस्तेमाल स्ट्रेटेजिक वेपन के तौर पर किया था रूस या नाटो देशों को को चुनौती देने के लिए। कई देशों में औद्योगिक उत्पादन में पर प्रभावित हुआ और यह तब पहला मौका था 2010 में जब नाटो ने ब्रसेल्स में एनर्जी सिक्योरिटी पे एक नया डिवीजन क्रिएट किया किया और लिथुआनिया में एनर्जी सिक्योरिटी के फ्यूचर पर एक केंद्र बनाया। यहां से नाटो को यह समझ में आया कि एनर्जी फ्यूचर का सबसे बड़ा स्ट्रेटेजिक वेपन है और रशिया के पास एक ऐसी ताकत है जिससे वो किसी भी क्षण यूरोप या बाकी दुनिया के देशों देशों के में अपने रणनीतिक हितों को स्थापित भी कर सकता है और उन्हें प्रभावित भी कर सकता है। शिफ्ट कहां से आना शुरू हुआ? शिफ्ट इससे पहले आना शुरू हुआ। बीसवीं सदी के अंत में जब पर्यावरण की जागरूकता आई, कार्बन टू एमिशंस की बात शुरू हुई, ओजोन लेयर में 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 होल की बात शुरू हुई और दुनिया पर्यावरण को लेकर काफी जागरूक हुई, तो यूरोप में खास तौर पर, एशिया के देशों में नहीं, यूरोप के देशों में खास तौर पर कोयले को छोड़कर इलेक्ट्रिक के जनरेशन को नेचुरल गैस की तरफ शिफ्ट करने की प्रोसेस शुरू हुई, क्योंकि नेचुरल गैस पर्यावरण की दृष्टि से आमतौर पर कोयले की तुलना में कई गुना कई गुना सुरक्षित मानी जाती है और सस्ती भी है कोयले कोयले की की तुलना में।
बेहतर।
दो हज़ार उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे के बाद से ये शिफ्ट शुरू होना शुरू हुआ। इसका असर दिखाई दिया जैसे जैसे कोयले पर आधारित बिजली संयंत्र नेचुरल गैस की तरफ गए, CO2 का एमिशन गिरा। अगर आप दुनिया में कार्बन क्रेडिट के बाजार को करीब से पढ़ें, देखने की कोशिश करें तो आपको को कार्बन क्रेडिट्स में जो बढ़ोतरी दिखाई देती है वो उन देशों में दिखाई देती है जिन्होंने अपने यहाँ कोयले पर आधारित बिजली से थर्मल पावर को गैस पावर में बदल में बदला। यूरोस्टेट का एक ताज़ा आंकड़ा मैं पढ़ रहा था, वो बताता है कि अब यूरोप में केवल बीस फीसदी एनर्जी कोयले से बनती है, केवल 20 फीसदी एनर्जी कोयले से बनती है।
ओके।
80 फीसदी जो एनर्जी है उसमें आधी एनर्जी रिन्यूएबल से आती है जिसमें विंड एनर्जी और सोलर है, और आधी में नेचुरल गैस व ऑयल है, जिन ऑयल का इस्तेमाल होता है बिजली बनाने के लिए।
ऑयल
यूरोप ने तय किया था कि 2025 तक वो अपने सारे coal coal plant, thermal coal plant बंद कर देगा।
बंद कर देगी।
ये बात जब हो रही थी तब एक बार गैस की आपूर्ति का, यूक्रेन से जो गैस की आपूर्ति होती थी यूरोप को, उसको झटका लगा, और दूसरी तरफ लेकिन बाद में उसे संभाला गया और माना गया कि शायद रूस ऐसा कुछ नहीं करेगा। लेकिन हमने ये देखा कि इन सारे घटनाक्रमों के बीच में पिछले दस एक साल में एलएनजी और नेचुरल गैस की, पाइप्ड नेचुरल गैस और एलएनजी जो जो टैंकर्स के जरिए आती है, उसकी मांग में शुभ छह फीसदी के आसपास की सालाना बढ़ोतरी हुई। शेल ने कहा कि 2040 तक दुनिया में नेचुरल गैस की मांग दोगुनी हो जाएगी, यानी दुनिया ने कोयले को छोड़कर नेचुरल गैस का का बड़े पैमाने पर खपत करनी शुरू की। ये इसके ये पिछले दो दशकों की बात है। यूरोप की समस्या यह थी कि यूरोप को नॉर्थ सी से थोड़ी नेचुरल गैस मिलती थी। 2010-11 के बाद उसका उत्पादन गिरना शुरू हो गया। यूरोप की मांग और ज्यादा गैस के लिए बढ़ी, जैसा हमने बताया कि बिजली उत्पादन का में बड़ा हिस्सा नेचुरल गैस में जाने की तरफ जाने लगा, तो अब सारी डिमांड रूस की तरफ शिफ्ट होना शुरू हुई, जो करीब करीब सैंतालीस दशमलव आठ अरब क्यूबिक मीटर गैस के प्रोडक्शन के साथ दुनिया का सबसे बड़ा बड़ा गैस प्रोड्यूसर है। यूरोप अपनी 40 परसेंट गैस की डिमांड के लिए रशिया पर डिपेंड करता है।
चार पाइपलाइनों के ज़रिए वो रूस से वहाँ आती है। इसमें एक नॉर्ड स्ट्रीम भी है, उसका दूसरा चरण है जिस पर अभी प्रतिबंध लगाया जाना है।
नॉर्ड स्ट्रीम रोक
यूरोप के लिए दूसरा जो बड़ा स्रोत है गैस का वो नॉर्वे है और तीसरा स्रोत जो है वो अल्जीरिया अल्जीरिया से आती है।
नव अल्जीरिया
रूस के बाद दूसरा सबसे बड़ा गैस उत्पादक देश ईरान है, अगर आप नेचुरल गैस की परिस्थिति में देखें।
ईरान
इसके बाद कतर और अमेरिका है। ईरान से टर्की होते हुए एक पाइपलाइन यूरोप आनी थी जिसको पर्शियन पाइपलाइन कहा गया था। ईरान के साथ अमेरिका के रिश्ते खराब हुए, उस पर प्रतिबंध लगे, तो वो पाइपलाइन की परियोजना भी कहीं पीछे खिसक गई।
अधर में फंस गई,
तो और ज्यादा निर्भरता यूरोप की रूस की तरफ हो गई गैस को लेकर। अगर आप करीब से देखें दुनिया के गैस बाजार को, क्योंकि नेचुरल गैस की डिमांड दुनिया, भारत में भी नेचुरल गैस की खपत काफी बढ़ रही है, तो जो स्थिति कच्चे तेल के उत्पादन में संयुक्त रूप से पूरे अरब देशों के पास थी, वो ताकत रूस के पास अकेले है, क्योंकि रूस दुनिया का सबसे बड़ा नेचुरल गैस प्रोड्यूसर है।
अकेले
और दूसरी हिस्सा, दूसरा हिस्सा एक और देश के पास है, ईरान के पास है, जिसके अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक संबंध चुनौतीपूर्ण हमेशा रहे हैं। रूस ने क्या किया पिछले 20-25 सालों में, गैस की पाइपलाइंस को अपना स्ट्रेटेजिक वेपन बनाया और पूरी दुनिया में जहां जहां वो जमीनी तौर पर संपर्क कर सकता था वहां उसने गैस की पाइपलाइनों का नेटवर्क तैयार किया। जैसे यूक्रेन को बाईपास करके रूस ने टर्क स्ट्रीम नाम की एक पाइपलाइन डाली जो ब्लैक सी से टर्की जाती है, है और वो भी यूरोप को जाने वाली एक गैस पाइपलाइन है। इसके जरिए उसने टर्की को नाटो से अपनी तरफ खींचने की कोशिश की। 2020 जनवरी में इसका उद्घाटन हुआ था, जो जब टर्की के, के आ, प्रेसिडेंट वहां गए थे, और उसे इंटरनेशनली गैस की पॉलिटिक्स में, एनर्जी पॉलिटिक्स में एक बड़ा परिवर्तन माना गया था, क्योंकि गैसप्रॉम की वो पाइपलाइन थी जो टर्की तक गैस लेकर आती, तो टर्की की नेचुरल रिसोर्स की या टर्की की एनर्जी की समस्या उसके बाद लगभग हल हो गई थी। पावर ऑफ साइबेरिया एक बहुत बड़ी पाइपलाइन है जो रशिया से चाइना जाती है, ये यूरोप वाले नेटवर्क का हिस्सा नहीं है। रूस रणनीतिक तौर पर यूरोप और चीन के बीच कीमतें अलग अलग रखता है, यानी यूरोप की कीमतें बढ़ती हैं तो चीन के लिए कीमतों में बढ़ोतरी नहीं होती है। इस पाइपलाइन का एक दूसरा चरण भी शुरू होने वाला है। कजाकिस्तान के जरिए एक और पाइपलाइन चाइना तक डाली जा रही है। तो रूस ने अपने एनर्जी मार्केट को बहुत सफाई के साथ और बहुत चतुराई के साथ अपने कूटनीतिक हितों में इसका विस्तार किया। अब हुआ क्या, 2019 के बाद क्राइसिस क्यों आई? 2019 के बाद यूरोप में विंड एनर्जी का उत्पादन घटा, क्योंकि एक ऐसा सीजन आया जब विंड्स का फ्लो इतना तेज नहीं था कि नीदरलैंड, हॉलैंड और बाकी एरिया में, नीदरलैंड और बाकी एरियाज में जहां विंड फार्म्स हैं वहां बिजली का उत्पादन हो सके।
घटा
इसके कारण गैस और तेल की आपूर्ति बाधित हुई इसी बीच में, क्योंकि कोविड था तो उत्पादन घटा। 2019 से गैस की कीमतें बढ़ी, 2021 में 500 परसेंट तक हमने गैस की प्राइसेस में बढ़ोतरी देखी।
पाँच सौ परसेंट
इधर ओपेक देशों ने गैस की और एनर्जी की डिमांड को देखते हुए पूरे पिछले दो सालों में तेल की कीमतों को एक सीमा से अधिक बढ़ने नहीं दिया, और तेल और गैस की कीमतें एक दूसरे से कनेक्टेड होती हैं, ऑयल इक्विवेलेंट गैस हम कहते हैं, हैं दोनों की चीजें कीमतें एक दूसरे से नियंत्रित होती हैं, जुड़ी हुई होती हैं, तो इसलिए दुनिया के बाजार में गैस की कीमतों में बढ़ोतरी हुई।
अब रूस, यूरोप अपनी गैस डिमांड को लेकर बुरी तरह फंस चुका है।
फंस चुका है,
कोयला संयंत्र बंद करने की योजनाएं टाली जा रही हैं। अभी हम परसों बात कर रहे थे एनर्जी एक्सपर्ट से, तो उनका कहना था कि यूरोप को वापस कोयले की तरफ लौटना पड़ेगा क्योंकि गैस को लेकर रूस पर भरोसा करना मुश्किल है, यानी इससे पर्यावरण के लिए खतरा बढ़ेगा। तेल की खपत करने वाले देशों की अर्थव्यवस्थाओं पर बड़ा गहरा असर पड़ रहा है। लगातार कीमतों की बढ़ोतरी की भारत की परिस्थिति आपके सामने सामने है। आ, सबसे ज़्यादा बड़ी बात है कि एलएनजी जो टैंकर्स के जरिए पूरी दुनिया में सप्लाई होती है उसकी कीमतों में भी बढ़ोतरी हो रही है। तो जो देश पाइपलाइन के जरिए गैस नहीं ले पा रहे हैं उन्हें एलएनजी या टैंकर के जरिए मिलने वाली गैस है उसका उस पर असर पड़ रहा है। और गैस और पेट्रोल का मार्केट एक दूसरे से इतना गुथा हुआ और कनेक्टेड है कि दुनिया के देशों में भी उनकी आंतरिक उत्पादन में भी कीमतों में उतनी ही बढ़ोतरी होती है जितनी अंतर्राष्ट्रीय बाजार में होती।
बढ़ोतरी होती है।
तो ये है वो याम किपुर मूवमेंट। लगभग अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखें और यही परिस्थिति को आप 1970-73 की परिस्थिति पर ले जाके देखें तो लगभग ऐसी परिस्थिति हमने अमेरिका में उस समय देखी थी जब अमेरिका में राशनिंग शुरू हो गई थी, कारों की स्पीड कम कर दी गई थी, लोगों को यह बताया गया था कि वो ऊर्जा का संरक्षण कैसे करें। पहली बार ये अमेरिका ने कोशिश शुरू की थी कि नहीं अब तो ऊर्जा का संकट है।
बिल्कुल सर। और 2022 के बाद क्या शिफ्ट आएंगे, कैसे बाजार बदलेगा, इस इसको जानने से पहले मेरी रुचि ये जानने में 1970 के एम्बार्गो ने दुनिया का नक्शा बदला कैसे था? अगर हम एनर्जी का बाजार देखें तो बदला कैसे था?
तीन बड़े बदलाव हमारे सामने 1970 के बाद आए, आ, क्योंकि वजह यह थी कि अमेरिका को केवल अरब ऑयल एम्बार्गो ही नहीं झेलना पड़ा था शुभम, उसके बाद ईरान के साथ एक क्राइसिस हुई थी, जो ईरान भी एक बड़ा सप्लायर था उस दौरान तक अमेरिका के तेल को तेल का, उसका भी संकट आया था। इसलिए इन सत्तर के दशक ने सत्तर के दशक ने दुनिया के ऊर्जा बाजार को बिल्कुल सिर के बल खड़ा कर दिया, पूरा पूरा उथल पुथल कर दिया, जो हम लगभग इस दशक में होता देख रहे हैं दूसरे तरीके से। पहली चीज तो यह कि अमेरिका ने अपनी पूरी एनर्जी पॉलिसी उसके बाद बदल दी। अमेरिका ने तेल और गैस की खोज में बड़ा निवेश करना शुरू किया जो शेल तक आया। तेल के इस्तेमाल से बिजली बनाने की नीति लगभग खत्म हो गई। अमेरिका के सारे प्लांट्स जो ऑयल का इस्तेमाल करके के पावर बनाते थे उन्हें रोक, वो लगभग खत्म हो गया। 2018 में अमेरिका, वो अमेरिका जो 1973 में मोहताज था तेल का, का जिसके कारण अमेरिका में एनर्जी क्राइसिस आई थी, 2018 में वो दुनिया का सबसे बड़ा तेल उत्पादक हो गया और 2019 में आयात में आत्मनिर्भर भी हो गया और निर्यात भी खोल दिया गया।
उत्पादक हो गया,
ये बड़ा शिफ्ट अमेरिका में आया। आज शेल एनर्जी ने ने पूरी दुनिया में ऑयल मार्केट को और प्रोडक्शन को बैलेंस करने में में बड़ी भूमिका निभाई हो या ना निभाई हो, अमेरिका की निर्भरता काफी हद तक सीमित कर दी और अमेरिका की इकोनॉमी जो बड़ी इकोनॉमी है जिसे बहुत एनर्जी की जरूरत है वो वो आत्मनिर्भर हो गई, इतनी बड़ी अर्थव्यवस्था।
बिल्कुल
दूसरा बड़ा बदलाव यह हुआ कि उसी दौरान रणनीतिक तेल रिजर्व बनने शुरू हुए। यही वो दौर था 1973 के बाद जब दुनिया के देशों ने सोचा कि हमारे पास स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स होने चाहिए, जैसे आपके पास फॉरेक्स रिजर्व है वैसे आपके पास एनर्जी रिजर्व होना चाहिए। तो 6 से 8 महीने के स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व्स बनाने की नीति आधिकारिक तौर पर उसी समय से शुरू हुई और दुनिया के देशों ने बनाए। भारत में भी स्ट्रेटेजिक रिजर्व है जिन पर चर्चा चल रही कि उनसे कुछ तेल अभी निकाला जाएगा अगर दुनिया में तेल की कीमतें कम नहीं होती हैं।
निकाला जाए,
ऑटो का इंडस्ट्री यहां से एक नए शिफ्ट की तरफ चली गई। पूरी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री जहां बड़ी बड़ी ऑयल गजलिंग कारें, सिडान और सुपर लग्जरी कारें बनती थी, उसकी जगह छोटी और ज़्यादा माइलेज वाली कारें बनना शुरू हुई क्योंकि तेल महंगा हुआ था और इससे ऑटो उद्योग को पंख लग गए। माना जाता है कि अगर सेवन, सेवेंटी थ्री का मूवमेंट नहीं आता तो ये जो छोटी कारों की क्रांति आई है, है वो नहीं आती। और उसी से ऑटोमोबाइल आमतौर पर मध्य वर्ग और निम्न और, और मध्य वर्ग और निम्न मध्यम वर्ग तक के स्तर, स्तर पर पर कारें इस लेवल तक आ गई कि लोग उसका इस्तेमाल करने लगे और इसका फायदा दुनिया में एनर्जी की डिमांड के तौर पर दिखाई दिया। तो अब ऑटोमोबाइल उद्योग को तब ये सोचना पड़ा कि हम आ, कम तेल की खपत वाले वाहनों को सामने लेके आए। चौथा वहीं से अक्षय ऊर्जा, जिसमें कि wind energy, solar energy, ethanol, इनके सबके उत्पादन, हाँ, इनका सबकी कहानी वहीं से शुरू होती है, एथेनॉल के उत्पादन की, आ, आ, विंड एनर्जी की।
वहीं से इनकी कहानी शुरू होती है।
खासतौर से यूरोप ने बहुत तेजी से अपने बिजली उत्पादन को रिन्यूएबल्स की तरफ शिफ्ट करना शुरू किया, जिसका आंकड़ा हमने बताया कि फिफ्टी परसेंट के आसपास, एट्टी परसेंट जो नॉन कोल प्रोडक्शन है उसका फिफ्टी परसेंट अब धीमे धीमे उसके, उसकी तरफ शिफ्ट हो गया।
शिफ्ट किया परसेंट अक्षय ऊर्जा से।
ये बड़े शिफ्ट थे। इन ये शिफ्ट हमने 1973 के उस ऑयल एम्बार्गो, उस याम किपुर बार के संदर्भ में देखे थे।
सर अब 22 में कैसे बदलाव आप देख रहे हैं, क्या अपेक्षा है?
बाईस में, आ, 2022 में हम उसी मुकाम पर खड़े हैं और ये शिफ्ट यहां से, से हमें एनर्जी मार्केट में एक नए तरीके के बदलाव की तरफ ले जाएगी। आ, ये संकट 1970 वाले संकट से, से काफी अलग भी है क्योंकि 2022 ज्यादा कठिन है। एक तो तेल और गैस, गैस की, पहले तो तेल की ही बादशाहत कुछ देशों के पास थी, अब गैस की बादशाहत या गैस पर, पर कब्जा भी कुछ ही देशों के पास है। अगर आप ईरान और अमेरिका और रशिया के रिजर्व्स को देख लें तो बहुत बड़ा हिस्सा उनके पास है। इसके अलावा कतर है, है इसमें एक महत्वपूर्ण देश है, है। दुनिया जिस सस्ती ऊर्जा के लिए परेशान है, बेचैन है, नेचुरल गैस उसकी रणनीति का पूरा केंद्र है। ऑयल नहीं बल्कि नेचुरल गैस ही उसका केंद्र है। जितनी नेचुरल गैस सप्लाई होगी आपकी बिजली उतनी सस्ती हो सकेगी। और इसीलिए यूरोप के लोगों ने कभी सोचा भी नहीं था कि बिजली महंगी हो जाएगी। उनके यहाँ नेचुरल गैस की प्राइस बढ़ने के बाद बिजली महंगा शुरू हो है। अब रूस और अरब मुल्क मिलकर नेचुरल गैस और आ, गैस और ऑयल के मार्केट की एक बड़ी ज्वाइंट ताकत है कि एक ग्रुप के पास ऑयल की कम का, की, का कंट्रोल है और दूसरे एक कंट्री के पास नेचुरल गैस का कंट्रोल है। अब यहां से तीन बड़े रास्ते निकलते दिख रहे हैं और ये इसलिए और चुनौतीपूर्ण है शुभम कि हम इलेक्ट्रिक वाहन की तरफ जा रहे हैं।
बिल्कुल।
ये हो रहा है कि नहीं, पर्यावरण के लिए प्रदूषण रोकने के लिए तेल से चलने वाले, पेट्रोल डीजल से चलने वाले वाहन खत्म किए जाएं और उनकी जगह इलेक्ट्रिक वाहन लाया जाए, यानी बिजली पर और ज्यादा निर्भरता, आपको और ज्यादा बिजली का प्रोडक्शन चाहिए और ज्यादा कैपेसिटी चाहिए चाहिए क्योंकि आपका एक बड़ा ट्रांसपोर्ट शिफ्ट कर जाएगा इलेक्ट्रिक के लिए।
निर्भरता, बिल्कुल
वहां आपको सस्ती बिजली केवल नेचुरल गैस से मिल सकती है, है नेचुरल गैस ही उसका सोर्स हो सकती है।
बिल्कुल।
अब यहाँ से वापसी जिस बात की संभावना दिखती है वो ये कि दुनिया को वापस कोयले की तरफ लौटना पड़ेगा। वर्ल्ड कोल एसोसिएशन की रिपोर्ट्स में पढ़ रहा था दो तीन दिन पहले कि उन्होंने इसको कैसे असेस करने की कोशिश की है। उनका मानना है कि ग्रीन एनर्जी, कोयले में ग्रीन एनर्जी में बड़ा निवेश आएगा, क्योंकि भारत जैसे देश जहाँ अभी भी 80 percent ninety percent power production thermal है, है चाइना में भी, एशिया के देशों में अभी भी कोयला बिजली उत्पादन का का बड़ा आधार है। इन यहाँ पर अब ग्रीन एनर्जी और कोयले से सुरक्षित ऊर्जा बनाना और पर्यावरण के लिए सुरक्षित ऊर्जा का उत्पादन करना, इस पर आने वाले समय में निवेश होगा। यानी जो लोग कहते थे कि कोयल का कोल का युग खत्म हो गया, शायद वो युग लौटेगा, पर वो पर्यावरण सक्षम तकनीकों के साथ लौटेगा। हालांकि इसका कुछ असर हमें महंगाई के तौर पर पर बिजली की कीमतों में बढ़ोतरी के तौर पर देखना पड़ेगा कि वो नई तकनीकें महंगी हैं।
देखने को
दूसरी चीज़ ये है कि दुनिया में नेचुरल गैस के कुछ नए स्रोतों की तलाश होगी। हुआ यह कि लगभग पिछले एक दशक में दुनिया आमतौर पर आलस्य के साथ नए तेल और गैस के स्रोत खोजने को लेकर बैठ गई, नए स्रोत नहीं खोजे गए। माना गया कि सस्ती गैस पाइपलाइन के जरिए आ रही है रशिया से यूरोप, यूरोप के पास, बाकी LNG supplier Qatar, Iran, America जैसे बड़े एलएनजी सप्लायर हैं जो एलएनजी सस्ती दे रहे हैं। तो दुनिया के देशों ने तेल खोज और नेचुरल गैस की खोज में निवेश बहुत कम कर दिया और उसका प्रभाव हमें दिखाई देता है कि निर्भरता कुछ देशों पर ज़्यादा हो गई है। अगर हम साइंस डायरेक्ट का एक ताज़ा रिसर्च में पढ़ रहा था, शुभम में बताता है कि अभी तक हम आ, पूरी दुनिया के देश मिलकर 50 परसेंट ही रिजर्व खोज सके हैं।
हो सके हाँ।
50 परसेंट रिजर्व अभी भी अवेलेबल है जो सैटेलाइट इमेजरी से से कंफर्म है कि दुनिया के देशों को 50 परसेंट रिजर्व और निकालने पड़ेंगे, और वो भी अधिकांश रिजर्व सी में है, मतलब ऑफशोर हैं, जो जो गहरे समुद्रों में हैं, जहां से नेचुरल गैस को निकालना पड़ेगा। 2015 में जी ने अपनी रिपोर्ट में बताया था कि भारत में करीब 18 ट्रिलियन क्यूबिक फीट का रिजर्व आइडेंटिफाइड है जिस पर प्रोडक्शन नहीं शुरू हुआ है। तो भारत के पास भी नेचुरल गैस के रिजर्व्स अच्छे हैं, पर जैसा हम समझते हैं ना कि नेचुरल गैस के प्रोडक्शन की कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, उसके उसके एक्सप्लोरेशन की कॉस्ट ज़्यादा है, कंपनियों को बड़े रिस्क लेने पड़ते हैं, तो इसलिए तेल खोज का मामला जोखिम से भरा होता है और इसलिए जब तक सप्लाई और आपूर्ति अच्छी रहती है, सामान्य रहती है, कंपनियां उसमें निवेश में या उसे आगे बढ़ाने में में, आ, में ज़्यादा रुचि नहीं लेती। और तीसरा जिसका प्रयोग अब शुरू हुआ है हाइड्रोजन एनर्जी को, जिसे माना जा रहा है कि भविष्य का विकल्प है, लेकिन अभी तकनीक बहुत महंगी है, अभी तकनीकें भी बन रही हैं, इसका ट्रांसपोर्टेशन, इसके लॉजिस्टिक्स के इशू हैं। आ, लेकिन 1970 में में शेल गैस या विंड एनर्जी के बारे में भी ऐसी बातें कही जा रही थी।
बातें कही
तो हाइड्रोजन एनर्जी तीसरा विकल्प है। भारत सरकार ने भी हाल में हाइड्रोजन एनर्जी को लेकर थोड़े प्रयोग शुरू किए हैं, लेकिन नई तकनीकें आने में और उनका इस्तेमाल होने में समय लगेगा। ले आ, पर जो परिस्थिति ऊर्जा बाजार की है, जो कीमतें हैं, क्योंकि इतनी ज़्यादा कीमतें बर्दाश्त कर पाना नेचुरल गैस की और कच्चे तेल की दुनिया की किसी अर्थव्यवस्था के लिए संभव नहीं है, अमेरिका के लिए के लिए संभव नहीं है। तो जो दुनिया का जो एनर्जी मैप था ना, अगर आप 1970 से पहले का एनर्जी मैप देखें और करीब से, तो आपको बिल्कुल दूसरे तरीके की तस्वीर दिखाई देगी।
2010 तक वो एनर्जी मैप पूरी तरह बदल गया था, प्रोडक्शन का मैप पूरी तरह से बदल गया था, सप्लाईज का मैप, कंजम्पशन का मैप पूरी, पूरी तरह बदल गया था।
पूरी तरह बिल्कुल।
2050 तक हम एक बिल्कुल नई एनर्जी इकोनॉमी में होंगे। 2022 के बाद ये बड़ा शिफ्ट आए, आने की संभावना है।
पचास तक
जो ऊर्जा शुरुआत में महँगी जरूर होगी, लेकिन शायद वो बेहतर और सुरक्षित हो सकती है।
स्थायी होगी।
ये रूस और यूक्रेन संकट से भविष्य की दिशा में मिलती है।
बिल्कुल, तो अंशुमान जी ने इस बार अर्थात में ये समझा दिया है कि नए विकल्प ऊर्जा के कैसे होंगे, ये बदलाव कैसे होंगे, कैसे आ सकते हैं, और सबसे बड़ी बात कि महँगी जरूर होगी लेकिन स्थायी होगी। आपने लिखा है कि ये इतना मतलब स्थायी तौर पर आएगी, भले वो आने में थोड़ा समय जरूर लगे। आगे बढ़ते हैं सर, सवाल जवाब शुरू करते हैं और पहला सवाल प्रभाकर का है। प्रभाकर ये कह रहे हैं कि महँगाई बढ़ती है, उत्पादों के दाम बढ़ते दिखते हैं, सरकारी आंकड़ों में ये महँगाई नहीं दिखती है, ये गुत्थी सुलझा दीजिए उनकी।
प्रभाकर, आपके सवाल का स्वागत है। इनका सवाल हमारे पिछले अर्थात के संस्करण पर है, जहां हमने बात की थी कि कैसे भारत में महंगाई कम की जा सकती है और कंपनियों के मुनाफों में महंगाई कितनी रिफ्लेक्ट होती है और वो, वो कीमतों में बढ़ोतरी हमारे पास तक लेकर आती है। सरकार के का आंकड़ा संग्रह कुछ अलग ढंग से होता है। सरकार के आंकड़ा संग्रह पर में थोक और खुदरा महंगाई को अलग-अलग नापा जाता है। स्थानीय महंगाई, रीजनल महंगाई हमें दिखाई नहीं देती। सूचकांकों के आधारित व्यवस्था में जो आपकी खपत की सबसे ज़रूरी चीज़ें हो सकता है वो उनका उतना वेट उसमें नहीं होता है, जैसे सर्विसेज, जैसे मेडिकल या एजुकेशन, इनकी सबकी महंगाई उसमें रिफ्लेक्ट नहीं होती। तो आमतौर पर महंगाई के बारे में जो सामान्य बात बात कही जाती है कि महंगाई आंकड़ों से नहीं की जाती, महंगाई को मौसम की तरह महसूस किया जाता है।
नहीं होती है।
तो आप जो महसूस कर रहे हैं महंगाई वही है। और महंगाई के चूंकि भारत में इतनी परतें हैं, आपकी लोकल महंगाई है, स्टेट लेवल महंगाई है, रीजनल महंगाई है। अगर आप ग्रामीण बाजार के करीब हैं तो वहाँ सब्जी और फलों की महंगाई कम होगी, वहाँ पर दवाओं की और कपड़ों की और तेल की बाकी चीज़ों की महंगाई ज़्यादा होगी। अगर आप शहरी बाजार में हैं तो आपको वहाँ पर कंज्यूमर प्रोडक्ट्स में कंपटीशन दिखेगा, पर वहाँ पर रॉ फूड्स की या सब्जियों की महंगाई अलग-अलग दिखाई देगी। लेकिन सरकार के आंकड़े में काफ़ी बदलाव की ज़रूरत है, खासतौर पर महंगाई को सही ढंग से नापने में।
बिल्कुल, और अंशुमान जी महंगाई के संदर्भ में एक बात और कहते हैं कि वो टूथपेस्ट की तरह होती है, एक बार जितनी निकल आती है दोबारा वापस नहीं जाती।
बिल्कुल वापस नहीं जाती, और वो हम देख रहे हैं।
बिल्कुल सर, अगला सवाल राधिका अग्रवाल का है। वो ये कह रही है कि एफटीए में भारत से स्किल्ड लेबर के एक्सपोर्ट पर बात होती है क्या? क्योंकि भारत से लोग बाहर जाते हैं तो वो डॉलर में कमाकर वापस भेजते हैं, इंडिया के लिए अच्छा होता है।
यूएई में हमने अभी बात नहीं सुनी। यूएई के साथ जिस सीपा पर बात हुई और जो जो सहमति हुई उसमें भारत से सर्विसेज एक्सपोर्ट का, जिसको कि हम सर्विसेज एक्सपोर्ट का बात मानते हैं, जो लेबर को भेजने की बात मानते हैं, जो इस पर बात नहीं हुई। और सर्विसेज एक्सपोर्ट भारत के दुनिया में के देशों के साथ समझौतों में सबसे बड़ा बड़ी चुनौती रहे हैं।
लेकिन आने वाले समय में जो दो तीन और इंपॉर्टेंट एफटीए आने वाले, उसमें सबसे महत्वपूर्ण शुभम सवाल राधिका जी का इस दृष्टि से महत्वपूर्ण है कि भारत और यूके के बीच जो समझौता होगा उसमें हमें यह समझना होगा कि क्या भारत से जो एक्सपोर्ट, क्योंकि भारत और यूके के बीच बहुत सारे विवाद रहे हैं, नर्सों को लेकर, डॉक्टरों को लेकर, भारत के लोगों को वहाँ काम करने को लेकर, तो क्या उस एफटीए में भारत के लोगों के बाहर लोगों को वहाँ रोजगार देने के ऊपर या भारत के सर्विसेज एक्सपोर्ट्स या man power power human resources के एक्सपोर्ट को लेकर बात होगी कि नहीं। लेकिन अभी फिलहाल जो ताज़ा एफटीए हैं उनमें स्पष्ट रूप से पता नहीं चल पा रहा, स्पष्ट नहीं है कि भारत ने मैन पावर को लेकर या सर्विसेज को एक्सपोर्ट को लेकर, ह्यूमन सर्विसेज के एक्सपोर्ट को लेकर कोई स्पष्ट रूप से प्रावधान किए हैं।
बिल्कुल, तो ये थे आपके सवालों के जवाब। अब चलते हैं इनकम वाले हिस्से पर। एक वित्त वर्ष खत्म होने वाला है, एक महीने से भी कम का समय बचा है और दूसरे वित्त वर्ष की शुरुआत होने वाली है। वित्त वर्ष से जुड़े कुछ ऐसे फैसले होते हैं, कुछ ऐसे नियम कह लीजिए होते हैं, जिनको अगर आप फॉलो कर लें, अगर आप मान लें, तो आपकी वित्तीय स्थिति बहुत बेहतर हो सकती है। ये भी इनकम से जुड़ा एक हिस्सा है क्योंकि इसमें बचत है, इसमें निवेश है, इसमें आपकी टैक्स की प्लानिंग है। सर, यहाँ कुछ खास बता दीजिए आज।
हमारे आपके शुभ सबके मेल बॉक्स जो जो सैलरीड है उनके सबके मेल बॉक्स में उनके उनके की कंपनियों से इनकम टैक्स का हिसाब सबमिट करने, अपने निवेश का ब्यौरा देने देने के की सूचनाएं आने लगी हैं, मेल्स आने लगी हैं। बाकी लोगों को उनके बीमा एजेंट, उनके एडवाइजर्स फ़ोन कर रहे हैं। Money9 इस महीने आपको लगातार ये बताएगा कि साल की शुरुआत और साल की का अंत आप एक साथ कैसे करें। जो साल का वित्त वर्ष का अंत है वही वित्त वर्ष की शुरुआत भी है। हम आपको उन अलग-अलग चीज़ों में चीज़ों से अलग-अलग चीज़ों से क्षेत्रों से आ, वो सूचनाएं वो जानकारियां लेकर आपके पास आएंगे जो आपको वित्त वर्ष की की समाप्ति में मदद करेंगी। जैसे कि आपके पास एक महीना बचा है, आप बचत की सीमा में हैं और आप अपने एटीसी का टारगेट पूरा नहीं कर सकते, क्या अभी भी आप बचत कर सकते हैं, कहाँ बचत कर सकते हैं, क्यों आपको अपने संस्थान को या अपनी कंपनी को समय पर अपने इन्वेस्टमेंट की जानकारी देनी चाहिए, उससे आपको ना देने से उसका आपको क्या नुकसान होता है। तो आप Money9 पर इस पूरे महीने अलग-अलग प्रोग्राम्स में, हमारे जो अलग-अलग प्रोग्राम्स हैं, जो डेली प्रोग्राम्स हैं, उनमें ये एपिसोड देखेंगे समय-समय पर, जहां हम आपको बताएंगे कि साल का हिसाब Money9 के साथ
कैसे हो, यानी कि आपके हिसाब किताब की बात पूरी Money9 के साथ होगी। सर, अब एक बेहद खास सेगमेंट जो है वो किस्सों कहानियों वाला, उसकी झलक दिखलाइए, वहां इस बार क्या खास है?
चर्चा हमारे सबके टॉप ऑफ द माइंड या हमारे सबके चर्चा के बीच रशिया ही है। और इस बार हम आपको को रशिया का एक और दिलचस्प किस्सा पीछे से लेकर आए, आए हैं जो आपको सुनाएंगे। पीटर द ग्रेट से लेकर पुतिन तक पूरे रूस का जो सबसे बड़ा आग्रह है वो क्या है, वो सबसे बड़ा बड़ा जो बड़ी जो कोशिश जो पिछले 400-500 सालों से रूस और के का हर शासक, चाहे वो ज़ार पीरियड का शासक रहा हो या उसके बाद का शासक करता रहा है, और क्यों उन सारी आकांक्षाओं का, उन सारी सारी रणनीतियों का केंद्र है वो ब्लैक सी। हम आपको इस बार Kisson ke Sikke में सुनाएंगे ब्लैक सी की कहानी, और वो कहानी शुरू होगी उस पहली मिसाइल से जो यूक्रेन पर हमलों के हमले के दौरान छोड़ी गई थी।
बिल्कुल, और यकीन मानिए कि Economicom में आपको जितना आनंद आता है इससे कहीं ज़्यादा आनंद कम से कम मुझे तो वो किस्से कहानी सुनने में आता है। सर, आज का शो यहाँ तक ही है, लेकिन कुछ दर्शकों के कुछ सवाल होते हैं जो मैं आपसे पूछना चाहूँगा और लगातार आते हैं। आप कोई सा प्रोग्राम उठाकर देखिए कि आप कौन सी किताबें पढ़ रहे हैं और कौन सी वेब सीरीज देख रहे हैं। तो जाते जाते आज ये और बता दीजिए।
दो किताबें मेरे पास हैं। एक किताब जो अभी हाल में राम गुहा की किताब आई है, रिबेल अगेंस्ट द राज। ये किताब इतिहास की दृष्टि से उन लोगों की कहानियां हैं जो दुनिया के दूसरे देशों के नागरिक थे। लगभग सात लोगों की कहानियां हैं जिनमें चार ब्रिटिश थे, दो अमेरिकन थे और एक आयरिश थे। उन्होंने भारत में अंग्रेज़ों के खिलाफ खिलाफ कैसे लड़ाई लड़ी और उस आंदोलन में कैसे हिस्सा लिया, दिलचस्प ऐतिहासिक दस्तावेज है। आमतौर पर हम भारतीयों का का योगदान पढ़ते हैं, पर ये किताब हमारे लिए पढ़ने वाली है। और दूसरी जो दीपक शेनॉय की किताब है, है मनी वाइज वाइज, वो किताब हमें बचत के तौर तरीकों, शेयर बाजार के बारे में, निवेश के बारे में बहुत सारी चीज़ें बताई जाती हैं, लेकिन उसके बाहर बचत बचत की दुनिया कैसी है और वो बचत की दुनिया इतनी निराशाजनक या इतनी हताशापूर्ण नहीं उसके बारे में बताती। तो ये दो किताबें, इसमें एक किताब खत्म हो चुकी, दूसरी किताब लगभग खत्म होने के करीब, तो दो किताबें इस बार हम पढ़ रहे हैं। और नेटफ्लिक्स की सीरीज़, अगर आप यूक्रेन के आ, के इतिहास में इंटरेस्टेड हैं, अगर आप रूस के बारे में जानना चाहते हैं, तो नेटफ्लिक्स पर एक डॉक्यूमेंट्री है यूक्रेन की ऑरेंज रिवोल्यूशन के बारे में कि यूक्रेन ने, और ये ये क्रांति बहुत पुरानी नहीं, पिछले एक दशक की क्रांति है, जहां यूक्रेन के लोगों ने लंबे संघर्ष के बाद अपने यहाँ रूस की आ, क्या समर्थन करने वाली सरकार को हटने पर मजबूर किया था। उस आंदोलन की कहानी नेटफ्लिक्स पर एक डॉक्यूमेंट्री के तौर पर उपलब्ध है, तो जो यूक्रेन और रूस के इतिहास में रुचि रखते हैं उसे देख सकते हैं।
बहुत शुक्रिया आपका सर, सारे सवालों के जवाब देने के लिए, अर्थात समझाने के लिए और किस्सों कहानियों पर अपना नज़रिया देने के लिए। आप लोगों का भी बहुत शुक्रिया Economicom का ये संस्करण देखने के लिए। अपनी जो भी सुझाव हैं भेजिए, सवाल हमें भेजिए, अगले प्रोग्राम में आपके सवालों को मैं ज़रूर लूँगा। दीजिए इजाज़त, नमस्कार।